नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एनएमएमएस एग्जाम के रिजल्ट के बारे में। दोस्तों आप काफ़ी समय से वेट कर रहे हैं कि हमारा जो एनएमएमएस का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर कब बात करने वाले हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर कब तक आ सकता है और दोस्तों कितने नंबर वालों का यहाँ पर जो है सिलेक्शन होने वाला है, यानी इसकी जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाली है, तो इसके बारे में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको एनएमएमएस एग्जाम के बारे में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों एनएमएमएस एग्जाम के रिजल्ट के बारे में लेटेस्ट अपडेट आपको प्राप्त करनी है, आपको रिजल्ट चेक करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर गूगल ओपन करना है, ठीक है ना। और गूगल पर आपको सर्च करना है स्टडी मंदिर। आपको सिंपली गूगल पर लिखना है स्टडी मंदिर, ठीक है। जैसे ही आप स्टडी मंदिर लिखते हैं आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर सिंपली स्टडी मंदिर जो वेबसाइट है, जो फर्स्ट नंबर वाली वेबसाइट है स्टडी मंदिर डॉट कॉम, इस लिंक पर क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपके सामने नया पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें आपको स्टडी मंदिर का जो वेबसाइट है, यहाँ पर जो होम पेज है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर आपको क्या करना है दोस्तों, थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिएगा एन एम एम एस दो हज़ार तेईस चौबीस का सेक्शन दिख रहा है। यहाँ से आप एन एम एम एस के paper, online test series, application form, admit card, result, cut off, ठीक है, आंसर की सब कुछ चेक कर सकते हैं। आप रिजल्ट के लिए यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको यहाँ पर सभी स्टेट का रिजल्ट चेक करना है तो सिंपली आपको देखिएगा N M M S result 2023-24, इस लिंक पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर इस प्रकार का ये जो है नया पेज ओपन होकर आएगा। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, N M M S result 2023-24 जो क्लिक here है, आपको सिंपली क्लिक here पे क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक here पे क्लिक करते हैं उसके बाद देखिएगा N M M S results cut off and सभी राज्यों का रिजल्ट यहाँ से देखें, ठीक है। फिर आप क्या करना है, यहाँ पर नीचे आना, ठीक है। तो नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ मार्क्स भी आपको यहाँ पर नजर आ रही है, जिसमें general, O B C, E W S, S C और एस सी कैटेगरी के जो कट ऑफ मार्क्स है वो यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। अब यहाँ से दोस्तों कट ऑफ इस पर आप डिपेंड ना करें, क्योंकि दोस्तों जो कट ऑफ है वो हर स्टेट की, हर स्टेट की हर जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है कट ऑफ जाती है, जो है सभी की अलग अलग कट ऑफ देखने को मिलती है। इसलिए आप ऐसा ना सोचें कि अगर हमारे जनरल में एक सौ दस नंबर आ रहे हैं तो सिलेक्शन होगा, ऐसा कोई नहीं दोस्तों। किसी विद्यार्थी का दोस्तों नब्बे पर भी सिलेक्शन दोस्तों हो जाता है, लेकिन किसी का दोस्तों नब्बे पर दोस्तों हो जाता है, लेकिन किसी का एक सौ दस नंबर पर भी नहीं होता। क्यों नहीं होता? आप बोलेंगे सर नब्बे पे होता है लेकिन एक सौ दस पर क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो कट ऑफ है वह अलग अलग ज़िले की जाती है, ठीक है। जैसे मान लो ये राजस्थान का कोई स्टेट है तो उसकी कट ऑफ अलग निकल गई, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि उसकी कैटेगरी क्या है, उसकी कट यानी कि जो उसकी जो स्टेट है, जो डिस्ट्रिक्ट है वो क्या है, तो उसके बारे में डिपेंड करता है, ठीक है। तो आप ऐसा ना सोचें कि मेरे इतने नंबर है तो ये सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है।
आप नीचे कमेंट करके बताएं कि आपके जो कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा NMMS state wise result 2023-24, जिसमें देखिएगा आंध्र प्रदेश, असम, जैसे बिहार का जो रिजल्ट आना बाकी है तो यहाँ पर अवेलेबल सून लिखा रहा है। दिल्ली का आना बाकी है तो यहाँ पर क्लिक करके, यानी कि जो है दिल्ली का आ चुका है तो क्लिक कर, जिस भी स्टेट का आ गया है तो वहाँ पर क्लिक कर, और जिसका आना बाकी है तो अवेलेबल सून के माध्यम से आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों आप क्या करना है, यहाँ पर जो है डेली इस वेबसाइट को चेक करते रहना है, जिससे कि जैसे ही रिजल्ट आएगा तो आपको जो है यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा, जिसकी मदद से आप आसानी से रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, जिससे कि आपको जैसे ही रिजल्ट आएगा तो आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिसके माध्यम से आप आसानी से अपना जो है रिजल्ट चेक कर पाएंगे, ठीक है। और आपको अपने टेलीग्राम चैनल से भी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपका जो एनएमएमएस का जो रिजल्ट है वो आने दोस्तों कब जारी होता है, ठीक है। देखिएगा एनएमएमएस का जो रिजल्ट है वो कम से कम दोस्तों यहाँ पर ढाई से तीन मंथ के अंदर जो है रिजल्ट जारी हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपका अभी एग्जाम हुआ तो कम से कम दो तीन महीनों के बाद जो है रिजल्ट जारी होता है, ठीक है। तो तब आपका जो रिजल्ट यहाँ पर आता है। तो किसी किसी का दोस्तों दो महीने के अंदर आ जाता है, तो किसी का यहाँ पर तीन महीने भी लगते हैं। तो आपको जो है रिजल्ट के बारे में यहाँ पर जो है जो भी जानकारी चेक करनी है वो स्टडी मंदिर गूगल पर सर्च करें। यहाँ से आप आसानी से किसी भी रिजल्ट को यहाँ पर जो है आपके जो एग्जाम्स है उसकी रिजल्ट के बारे में जानकारी जो है चेक कर सकते हैं। और दोस्तों कमेंट करें अपने मार्क्स, कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, ठीक है, जिससे कि कट ऑफ का सटीक अंदाज़ा लगाया जा सके। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, जिससे कि आपको एनएमएमएस एग्जाम के रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे सभी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।